Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NABARD National Bank for Agriculture and Rural Development की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर ऑफिस अटेंडेंट पोस्ट के लिए जारी की गई है, जो कि आपकी दसवीं पास वैकेंसी है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप मोबाइल से कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। और इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको नाबार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर या फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर जाकर भी इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई यहाँ पर कर पाएंगे। फॉर्म आपके स्टार्ट हो गए हैं और साथ में आप हमारा जो व्हाट्सएप ग्रुप है या टेलीग्राम ग्रुप है वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात करेंगे कैसे आपको इसमें आवेदन करना है ऑनलाइन मोबाइल से। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जो कि आपको मोबाइल में यहाँ पर ओपन करना है। अगर देखिए मोबाइल में ये ओपन नहीं हो रहा है, मतलब आपको शो कर रहा है इस तरह का एरर, जो कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे, this website is viewable only in landscape mode. मतलब आपका जो ये वेबसाइट है ये फ्रेंड्स आपका लैंडस्केप मोड में ही चलेगा, आपको पोर्ट्रेट मोड में यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपका जो मोबाइल है उसको फ्रेंड्स आप रोटेट करेंगे। रोटेट मतलब जैसे आप मूवी या गेम खेलते हैं फुल स्क्रीन में, ऐसे ही फ्रेंड्स आपको मोबाइल को जो है रोटेट करना है और जैसे ही आप मोबाइल को रोटेट करेंगे आपका जो ये पेज है ये ओपन हो जाएगा। अब मैं आपको जानकारी प्रोवाइड करूंगा, क्या-क्या जानकारी अब आपको फिल करनी है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं। सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन टैब पर जाइए और इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ बेसिक जानकारी देनी है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले ऑप्शन है आपके नेम का, तो आपका फ्रेंड्स जो भी पूरा नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो नाम जब आप यहाँ पर एंटर करते हैं तो ये कैपिटल लेटर्स में आप यहाँ पर एंटर कीजिएगा। इसके लिए आपको यहाँ पर दो दो बार आपके नाम की एंट्री आपको यहाँ पर करनी होती है। इसके अलावा अगर आपका मिडिल नेम है तो अच्छी बात है, आप दे सकते हैं, लास्ट नेम है तो भी दे सकते हैं, बाकी फर्स्ट नेम देना ज़रूरी है। तो आपका फ्रेंड्स जो भी नाम है वो पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे और सेम आपको यहाँ पर इसे कंफर्म भी करना होगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके मोबाइल नंबर का, तो आपका active and valid mobile number दीजिए। और उसके बाद यहाँ पर है मेल आईडी ऑप्शन, तो आपका फ्रेंड्स जो भी active and valid mail ID है वो आपको देना है। मेल आईडी कैसे एंटर करना है तो मैं आपको सैंपल या डेमो शो करता हूँ। जैसे मान लीजिए आपकी कोई भी मेल आईडी है वो आप यहाँ पर देंगे और उसका देखिए डोमेन आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। नीचे आपको जो कंफर्म मेल आईडी का ऑप्शन दिया गया है यहाँ से आपको आपकी मेल आईडी को कंफर्म करना होगा। अब कंफर्म आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पर कंफर्म करेंगे आप विद डोमेन, तो यहाँ पर आपका जो भी डोमेन है उसको आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो आपको आपकी एक्चुअल जो मेल आईडी है वो आपको देनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर देना है सिक्योरिटी कोड जो भी आपको ये शो किया गया है, और यहाँ पर आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन से आपके रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर लेना है।
इसके बाद आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आपकी रजिस्ट्रेशन डिटेल्स आपके मोबाइल नंबर पर और आपकी मेल आईडी पर आपको सेंड कर दी जाएंगी। अब आपको यहाँ पर फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है जेपीजी फॉर्मेट में और इसके लिए देखिए आपको यहाँ पर जो गाइडलाइन है वो भी आपको यहाँ पर दी गई है, तो आप यहाँ पर जो गाइडलाइन है वो चेक कर सकते हैं। देखिए फोटोग्राफ का जो साइज़ है वो फ्रेंड्स 20 से 50 के भी रहेगा और ये जेपीजी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है। इसके अलावा अगर आप बात करें सिग्नेचर की, तो सिग्नेचर के लिए साइज़ है 10 से 20 के बी और इसका जो डायमेंशन है वो भी आपको यहाँ पर दिया गया है। तो ये जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड होगा फोटोग्राफ एंड आपका सिग्नेचर। तो यहाँ पर friends photograph and signature upload करने के बाद आप इसे यहाँ से कंफर्म करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आएगा फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट ऑप्शन है जो कि है फ्रेंड्स आपके यहाँ पर बेसिक डिटेल का। पहला है रीजनल ऑफिस, तो आप जिस भी रीजनल ऑफिस के लिए अंतर्गत आवेदन करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। और ध्यान रखिएगा जिस भी रीजनल ऑफिस से आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं वहाँ का ही फ्रेंड्स आपका डोमिनेशन होना चाहिए और आपने क्वालिफिकेशन भी जो टेंथ है वो आपने वहीं से की हो, तो ये फ्रेंड्स आपको क्लियर होना चाहिए। तो इसके लिए जो गाइडलाइन है वो नोटिफिकेशन में आपको दी गई है। अगर आप नोटिफिकेशन को रीड आउट करना चाहते हैं तो jobrasta डॉट कॉम पर आपको फ्रेंड्स देखिए जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा और साथ में अप्लाई का लिंक भी आपको यहाँ पर ही मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए जो आपका फ्रेंड्स नोटिफिकेशन है वो आप यहाँ पर ओपन कर लेंगे और इसके लिए आपको यहाँ पर देखिए जो नीचे आपको आने पर सबसे पहले आपको दी गई है नंबर ऑफ वैकेंसीज। तो आपको जो रीजनल ऑफिस दिए गए हैं ये आपको जो कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं इन्हीं रीजनल ऑफिस के कैंडिडेट ही यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो वैकेंसीज है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है आपको इसी नोटिफिकेशन में इससे रिलेटेड सारी जानकारी देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले देखिए हम चलते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशंस मतलब क्वालिफिकेशन सेक्शन पर। क्वालिफिकेशन सेक्शन में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको बताया गया है एज लिमिट, तो 18 से 30 साल आपका एज लिमिट होना चाहिए 1 अक्टूबर 2024 तक। और आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको जो अपर एज है उसमें छूट यहाँ पर मिल जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए क्वालिफिकेशन में आपको जो पॉइंट नंबर वन है उसमें कहा गया है टेंथ क्लास पास आउट होना ज़रूरी है आपका फ्रेंड्स कंसर्न स्टेट या यूटी से, जो कि स्टेट या रीजनल ऑफिस जिससे आप अप्लाई कर रहे हैं वहां से आपका होना ज़रूरी है। साथ में देखिए सेकंड पॉइंट में आपको क्या पढ़ना है, candidate should be a domicile of the state या UT coming under the regional jurisdiction of the regional office which he या she is applying for. तो यहाँ पर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। तीसरा, candidate should be an under graduate as on एक अक्टूबर 2024। 1 अक्टूबर 2024 तक आपका अंडर ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। आपका यहाँ पर अगर डिग्री कंप्लीट है तो आप इसमें आवेदन नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर डिग्री और हायर क्वालिफिकेशन कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है अप्लाई करने के लिए। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है अप्लाई करने से पहले।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको सेंटर ऑफ एग्जाम यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जहाँ पर अपना एग्जाम सेंटर आप चाहते हैं। कैटेगरी जनरल है, ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो यस कीजिए, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। अगर आप यस करते हैं तो आपके पास परमानेंट डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपका कैटेगरी, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी, आपको एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, राइटिंग हैंड अफेक्टेड है, वो जानकारी आपको देनी है। नहीं है तो आप सिंपली इन पर नो ही करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए विडो या डिवोर्सी वुमन है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। रिलीजन आपको सेलेक्ट करना है। आपका माइनॉरिटी कम्युनिटी से आप बिलोंग करते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप देखिए रिजर्व कैंडिडेट है, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास है या नहीं है वो जानकारी देनी है। इनकम या एसेट सर्टिफिकेट है या नहीं है वो जानकारी आपको देनी है। आप एक्स सर्विसमैन है या नहीं है वो जानकारी आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। तो ये बेसिक ऑप्शंस हैं, इनमें से जो भी ऑप्शन आपका एप्लीकेबल है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए डोमिसाइल जो है स्टेट या यूटी का आपके पास है या नहीं है, जिस रीजनल ऑफिस से आप अप्लाई कर रहे हैं, तो ये आपके पास होना चाहिए। nabard के अगर आप एम्प्लॉय है या नहीं है वो जानकारी आपको देनी है। इसके बाद है डेट ऑफ बर्थ, तो डेट, मंथ एंड ईयर ये आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। इसके बाद आपका फ्रेंड्स जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, जुड़वा भाई बहन है तो आप यस या नो कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस आपको देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका जो फादर नेम है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है, पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जब नाम की आप एंट्री कर देंगे, इसके बाद आपको यहाँ पर देना है मदर नेम, तो आप अपना जो मदर नेम है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद स्पाउस नेम का ऑप्शन है, पति या पत्नी का नाम, अगर आपका ये ऑप्शन एप्लीकेबल है तो आप दे सकते हैं। आपका एड्रेस क्या है तो पूरा एड्रेस आप यहाँ पर एंटर कीजिएगा और ये फ्रेंड्स आप कैपिटल लेटर्स में ही एंटर करेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फ्रेंड्स आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। अब देखिए जो भी डाटा मैं एंटर कर रहा हूँ ये सिर्फ सैंपल के तौर पर है, आपको आपकी एक्चुअल डाटा देनी है। इसके बाद किस स्टेट से आप यहाँ पर आवेदन कर रहे हैं वो आपको स्टेट सेलेक्ट करना है। आपका जो पिन कोड है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे और ये एंटर करने के बाद अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग-अलग है तो आप अलग-अलग एंट्री कर सकते हैं। चॉइस ऑफ जीएसटी आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ से वैलिडेट करना है। वैलिडेट का फायदा क्या है कि कोई भी ऑप्शन ब्लैंक होगा तो आपको ये एरर शो करेगा। जैसे मान लीजिए मैं आपको शो कर देता हूं दोबारा से, देखिए वैलिडेट करने पर इस तरह का एरर आपको शो करेगा। अब उस एरर को जब आप सही कर लेंगे, इसके बाद जब आप वैलिडेट करेंगे और सक्सेसफुल वेरीफाइड होगा, इसके बाद ये आप सेव एंड नेक्स्ट कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है अब आपके क्वालिफिकेशन का है। सबसे पहले टेंथ है तो आपको टेंथ का जो डेट ऑफ पासिंग है, डेट, मंथ एंड ईयर ये आपको देना है। आपकी मार्कशीट पर ये अवेलेबल होता है, आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। परसेंटेज ऑफ मार्क्स कितना है तो वो आपको यहाँ पर देना है, तो परसेंटेज ऑफ मार्क्स आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद क्लास या ग्रेड कौन सा है वो आप जानकारी दे सकते हैं। नीचे देखिए ट्वेल्थ पास आउट है तो ट्वेल्थ की जानकारी दीजिए, या अगर कोई क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। बस ये ध्यान रखिएगा डिग्री या हायर क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पर कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे पहला है एसएससी या मतलब टेंथ क्लास पास आउट होना आपका कंसर्न स्टेट या यूटी जहाँ से आपने अप्लाई किया है वहाँ से है या नहीं है, आपको यस करना है। Are you an under graduate, तो आपको यहाँ पर यस करना ही होगा कि आप अंडर ग्रेजुएट कैंडिडेट है, मतलब आपकी डिग्री अभी कंप्लीट नहीं हुई है, तो आपको यहाँ पर यस करना मैंडेटरी है। इसके बाद आपके पास वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उस स्टेट की वो है या नहीं है एज ए सब्जेक्ट, तो आप यहाँ पर भी यस करेंगे। और जो फ्रेंड्स यहाँ पर प्रोफेंसी है वो आपको यहाँ पर देना है कि आप लिखना, पढ़ना, बोलना वहाँ की लोकल लैंग्वेज को जानते हैं। बेसिकली इन चारों ऑप्शन में आपके यस ही आएगा। इसके बाद अगर आप प्रेजेंटली वर्किंग हैं तो यस कीजिए, नहीं तो आप नो करेंगे। लैंग्वेज नोन पर जाइए, आपको यहाँ पर लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा, रीड, राइट और स्पीक कीजिए, वैलिडेट कीजिए, वेरीफाइड होने पर सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए, आपके सामने आ जाएगा आपका एप्लीकेशन प्रीव्यू सेक्शन। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी जानकारी आपने फिल की है, अगर आपका ये सही है तो आप यहाँ पर इसे कंप्लीट कर सकते हैं, नहीं है कोई सही जानकारी तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स बैक जाकर उसे एडिट करेंगे। अब यहाँ पर आपको I agree करना है, कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, ओके करना है और उसके बाद आपका देखिए जो अपलोड सेक्शन है वो ओपन होगा। अब यहाँ पर देखिए जो अपलोड सेक्शन है इसमें लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको अपलोड करना है, यहाँ पर आपको गाइडलाइन भी दी गई है। तो आपको फ्रेंड्स ये ध्यान रखना है जो लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको अपलोड करना है वो फ्रेंड्स आपको व्हाइट पेपर पर ही आपको यहाँ पर जो है उसका थंब इंप्रेशन लेना है और वो अपलोड करना होगा। डिक्लेरेशन में आपको क्या करना है, तो इसके लिए फ्रेंड्स jobrasta डॉट कॉम पर आप आएंगे, स्क्रॉल करते हुए जब नीचे आते हैं तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका फॉर्मेट आपको प्रोवाइड किया हुआ है हैंड रिटन डिक्लेरेशन का। तो यहाँ पर देखिए आई के बाद आप अपना नाम लिखेंगे, इसके बाद हेयर बाय डिक्लेयर से लेकर रिक्वायर्ड तक वाइट पेपर पर ब्लैक पेन से वो फ्रेंड्स आपको आपकी सेल्फ हैंडराइटिंग में ये लिखना है और उसके बाद स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के बाद फ्रेंड्स आप इसे यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स अपलोड करने के लिए आपको फ्रेंड्स यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आपके फ्रेंड्स मोबाइल पर जहाँ पर भी आपने इसे सेव किया हुआ है वो आप यहाँ पर इंपोर्ट करके इसे अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये अपलोड करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर इस कैप्चा कोड को अब आपको फिल करना है। जो भी आपको कैप्चा कोड यहाँ पर शो होता है या आप यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो पेमेंट है वो आप कंप्लीट कर लेंगे। तो पेमेंट करने के लिए आपको फ्रेंड्स रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा इसके बिल डेस्क पर और यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन है, डेबिट कार्ड का ऑप्शन है, नेट बैंकिंग का ऑप्शन भी है, यूपीआई का ऑप्शन भी है, तो आप यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हैं, क्यूआर कोड से भी पेमेंट आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग जैसे भी पेमेंट आप करना चाहें पेमेंट आप यहाँ पर कर सकते हैं और पेमेंट जब आपका वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद अपना फाइनल प्रिंट आउट आप सेव या डाउनलोड करके अपने पास रख पाएंगे। तो पेमेंट करने का जो प्रोसेस है उसका वीडियो मैंने पहले ही प्रोवाइड किया हुआ है, jobrasta डॉट कॉम पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैंने कोशिश की है आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करने की कि कैसे आप मोबाइल से NABARD office attendant online form 2024 apply कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो अपडेट पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.